नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? दीपावली की बहुत सारे शुभकामनाएं, govastha dwadashi की बहुत सारे शुभकामनाएं। दोस्तों, गोमाता घर पर होना बहुत अच्छा माना जाता है, कामधेनु के स्वरूप माना जाता है और जो भी पूरे मन से दिल से गोमाता का स्थापना पूजा करते हैं उनके सभी प्रकार का मनोकामनाएं गोमाता जरूर पूरी करते हैं। कहते हैं कि संतान प्राप्ति के लिए भी गोमाता का पूजन करना अति शुभ माना जाता है। आज की वीडियो में हम देखेंगे बहुत ही सरल उपाय से हम गोमाता का स्थापना govastha dwadashi के दिन कैसे कर सकते हैं। धनतेरस का ठीक एक दिन पहले आता है govastha dwadashi. यह है मेरी गोमाता। तो देखिए यहाँ पे गणेश जी बनी हुई है गोमाता के ऊपर, छोटे से एक बछड़ा है हमारी गोमाता है और यहाँ पे जो है ना माता लक्ष्मी बनी हुई है। तो बहुत ही प्यारी सी गोमाता है। ये मैंने लोकल स्टोर से लिया था, आपको इस तरह का अपने लोकल बाज़ार में ज़रूर मिल जाएगी। इसके बाद देखिए हम पूजा की तैयारी करेंगे। तो एक स्नान पात्र यानी कि एक थाल ले लिया है और कोई भी पूजा में देखिए सबसे पहले गणेश जी की पूजा होती है, ठीक है। जो भी मेरे पुराने व्यूअर्स हैं उनको पता है कि स्थापना के लिए पहले चौकी लगाएंगे, पीला कपड़ा बिछाएंगे, फूलों से सुंदर करके चौकी को सजाएंगे, उसके बाद ही पूजन शुरू करेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए शुद्ध जल से स्नान कराया, फिर हम गंगा जल मिश्रित जो दूध है दूध से स्नान कराएंगे और उसके बाद हम फिर से शुद्ध जल से स्नान करा के शुद्धिकरण करेंगे। गौ माता का स्थापना जिस दिन करेंगे उस दिन गाय के दूध या गाय के दूध से बना हुआ कोई भी चीज़ की यूज़ नहीं होती है, इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखें, ठीक है। भगवान गणेश जी का इस तरह से पूजन करने के बाद हम उनको अच्छी तरह से अंगपोषण कर लेंगे, यानी कि पोंछ लेंगे और फिर उनको आसन देंगे, चावल का थोड़ा आसन लगाएंगे और फिर गणेश जी को बैठाएंगे। द्वादशी के दिन चावल का व्यवहार अति उत्तम माना गया है, तो आप इस दिन चाहे तो फूलों का भी आसन लगा सकते हैं, नहीं तो चावल का भी आसन लगा सकते हैं। इसके बाद हम गोमाता का स्नान कराएंगे। तो सबसे पहले बाजार से जब आप गोमाता लाते हैं तो आप उनको गंगा जल छिड़क के शुद्ध कर लीजिए, गोमूत्र छिड़क के शुद्ध कर लीजिए, क्योंकि बाजार का जो धातु होती है थोड़ा अशुद्ध माना जाता है। इसके बाद आप उनके शुद्ध जल से स्नान कराएं और उसके बाद पंचामृत या कच्चा दूध से स्नान करा सकते हैं। तो इसी तरह से देखिए बड़ी प्रेम पूर्वक गोमाता का स्नान करवाया जाता है, बछड़े की स्नान करवाया जाता है और जब भी गोमाता लेंगे उनके साथ उनके बछड़ा होना अति अवश्य होता है। तो देखिए ऐसा ऐसा मतलब कॉम्बिनेशन में ही आपको लेना है कि गोमाता के साथ उनकी बछड़े भी है। इसके बाद देखिए शुद्ध जल से स्नान करा के हम शुद्धिकरण कर लिया है और उनको अच्छी तरह से पोंछ लिया है। मूर्तियों में किसी भी प्रकार मूर्तियों में ना पानी नहीं रहना चाहिए, फिर उसमें काला काला दाग आता है, मूर्तियाँ खराब हो जाती है। चावल के आसन देंगे और फिर गोमाता को यहाँ पे बैठाएंगे। इसके बाद हम सभी भगवान को टीका करेंगे। तो सबसे पहले गणेश भगवान को हम टीका करेंगे, थोड़ी सी रोली लगाएंगे, फिर चावल लगाएंगे और भगवान को हल्दी भी लगाएंगे। और गोमाता को टीका करेंगे, इनको भी रोली लगाएंगे, चावल लगाएंगे, हल्दी लगाएंगे और साथ साथ में जो बछड़े हैं छोटा सा उनको भी आप टीका लगाना बिल्कुल ना भूलें।
गौ माता का स्थापना बहुत इजी है, आप चाहे तो घर पर खुद ही कर सकते हैं और अगर कहीं आपका govastha dwadashi के दिन छूट गया है तो कोई बात नहीं, आप दिवाली के दौरान कभी भी कर सकते हैं। इसके बाद भगवान गणेश जी को हम जनेऊ चढ़ाएंगे, वस्त्र स्वरूप कलावा चढ़ाएंगे। फिर गौ माता को भी हम वस्त्र स्वरूप कलावा चढ़ाएंगे। आप चाहे तो छोटी सी चुनरी ला सकते हैं गौ माता को चढ़ाने के लिए, माला वगैरह ला सकते हैं, घंटी ला सकते हैं। तो उनके श्रृंगार के लिए आपको जो भी अच्छा लगे उस हिसाब से आप सामान ला के उनको श्रृंगार कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपके पास जो भी फूल है आप फूल ज़रूर चढ़ा दें। तो यहाँ पे मेरे पास जो फूल था वो मैंने चढ़ा दिया है गौ माता को और भगवान गणेश जी को। और बहुत छोटा सा जो हमारे बछड़े हैं ना, आप उनको बिल्कुल नहीं भूलना, उनको भी फूल चढ़ाना, टीका लगाना, धूप दिखाना, दीप दिखाना, क्योंकि वो माता के साथ होती है तभी माता का स्वयं संपूर्ण होते हैं ना। माता संपूर्ण कब होते हैं? बच्चों से होते हैं। इसके बाद देखिए हम सभी को धूप दिखा देंगे। पंचोपचार पूजा कर रहे हैं तो सबसे पहले हमने धूप दिखाया, दीप दिखाया, फूल चढ़ाया, सुगंधी चढ़ाएंगे। जो हमने चंदन का टीका लगाया वो भी सुगंधी में ही आता है। तो देखिए इस तरह से हम अभी दीप भगवान को जो दीप दिखाएंगे। और गोमाता को इस दिन चारा चढ़ता है तो घास चढ़ते हैं, कोई भी घास या आपके यहाँ पर अगर चावल और गेहूं का भी पौधे निकल गए, गमले में निकल जाते हैं कभी कभी, ध्यान करना, तो वो भी आप चढ़ा सकते हैं। इसके बाद फल, बतासा, मिठाई जो भी आपके घर में है वो चीज़ें आप भोग में ज़रूर लगाएं। और फिर हम कपूर की एक आरती करेंगे। देखिए आप हवन कर सकते हैं, हवन करना बहुत अच्छा माना जाता है और हवन करने से घर में शुद्धिकरण होता है, घर में नेगेटिव एनर्जी कम हो जाती है। लेकिन अगर अगर किसी वजह से आप हवन नहीं भी कर पाते हैं, समय की अभाव है या आपको पता नहीं है कैसे करना चाहिए, तो कोई बात नहीं, आप चाहे तो एक बार एक कपूर से भी आरती कर सकते हैं। आरती होने के बाद तीन बार इस तरह से आचमन कर लेंगे, जल को थोड़ा सा घुमाएंगे और दूसरे एक पात्र में जमा कर लेंगे और इस जल को किसी पौधे में डाल देंगे। हवन करने के बाद या आरती करने के बाद इस तरह से उनको शांत किया जाता है। हाथ जोड़ करके अपनी जो भी पूजा में कमी रही इसके लिए माफ़ी ज़रूर मांगेंगे और आप कुछ दक्षिणा भी चढ़ा सकते हैं। आप अगर दान करना चाहते हैं तो बाद में उस दक्षिणा का दान भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से गोमाता का स्थापना की जाती है। अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, आगे अपने शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। दिवाली से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस और आने वाली है तो प्लीज़ चैनल में जुड़े रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।